Hello guys, welcome to the channel doctor creation. Doctor creation पर आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, अगर आपके पास एसबीआई का अकाउंट है तो आपके पास एक मैसेज आ रहा होगा इस तरीके का कि YourAccountHasADebitByTransferOf एक सौ सैंतालीस पॉइंट पचास rupees, available balance is this. तो यह जो एक सौ सैंतालीस रुपये पचास पैसे कट रहे हैं, यह कोई फ्रॉड है या फिर किस चीज़ के चार्जेस हैं, यह सब आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें, ताकि जैसे ही कोई वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, आज की वीडियो में मैंने जो इस चार्जेस से रिलेटेड जो भी बातें हैं वह मैंने टाइप कर दी हैं, जो कि आपको मैं बताने भी जा रहा हूं और जो कि आपको मेरी स्क्रीन पर भी दिख रही होंगी, आप इसे पाउच करके भी पढ़ सकते हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया आपके पैसे पर ब्याज देने के साथ ही कई सुविधाएं भी देता है। आपको देश के कोने-कोने में एटीएम सुविधा के साथ ही हर जगह ब्रांच सुविधा भी दी जा रही है। इसके लिए बैंक की ओर से कई तरह के चार्ज भी लिए जाते हैं। इन दिनों लोगों के एसबीआई खाते से करीब एक सौ सैंतालीस रुपये भी काटे जा रहे हैं, जिससे लोग परेशान हैं कि आखिर उनकी ओर से कोई ट्रांजैक्शन किए बिना ही पैसे क्यों काट दिए गए हैं। अगर आपके साथ भी ऐसा हुआ है तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। आपके खाते से भी अगर एक सौ सैंतालीस रुपये कटे हैं तो इसका मतलब यह नहीं है कि आपके साथ किसी ने फ्रॉड किया है या आपके बैंक अकाउंट को किसी ने हैक कर लिया है। ऐसे में जानते हैं कि यह पैसे किस वजह से कट रहे हैं और यह पैसे कटने पर आपको घबराने की आवश्यकता क्यों नहीं है। क्यों काटे जा रहे हैं पैसे? कई एसबीआई अकाउंट से पैसे काटे जा रहे हैं और पैसे एसबीआई की ओर से ही debit किए जा रहे हैं। जी हां, आपके खाते से एक सौ सैंतालीस रुपये एसबीआई की ओर से काटे जा रहे हैं और इसकी वजह है उनके चार्जेस। बता दें कि बैंक एटीएम यानी debit कार्ड के लिए एएमसी यानी Annual mantenance charge कटता है। यह चार्ज हर साल बैंक की ओर से ग्राहकों के खाते से काटे जाते हैं। बैंक ने खुद ही ट्विटर हैंडल पर इसकी जानकारी दी है और बताया है कि बैंक की ओर से चार्ज के रूप में एक सौ सैंतालीस रुपये पचास पैसे काटे जा रहे हैं। हर साल हर ग्राहकों को दिए जाने वाला Atm debit card के मेंटेनेंस के रूप में एक सौ सैंतालीस रुपये पचास पैसे debit किए जाते हैं। ऐसे में अगर आपके खाते से भी पैसे कटते हैं तो आप ध्यान रखें कि यह मेंटेनेंस फीस के रूप में काटे गए हैं। और एक बात और, बैलेंस ना होने पर लगता है चार्ज। देश के सबसे बड़े सरकारी बैंक एसबीआई ग्राहकों को पर्याप्त बैलेंस नहीं होने के कारण एटीएम ट्रांजैक्शन फेल यानी एटीएम फेल ट्रांजैक्शन होने पर बीस रुपये की पेनल्टी देनी होती है। इसके अलावा इस पर अलग से जीएसटी लगता है। HDFC bank, Axis bank, Kotak Mahindra bank, Yes bank और आईसीआईसीआई बैंक कम अकाउंट बैलेंस पर ट्रांजैक्शन फेल होने पर फाइन लगाते हैं। तो दोस्तों, इसी तरह की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करना भी ना भूलें। और अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन या क्वेरीज हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूंगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।